Hello everyone, welcome back to Become English Champion YouTube channel and my name is Ankush. और आज इस वीडियो में हम एक और स्टोरी रीड करेंगे और ये स्टोरी है हु डिड, किसने किया, Patrick's Homework, पैट्रिक का होमवर्क। तो ये स्टोरी है और ये स्टोरी है class 6 की स्टोरी, पहला लेसन। तो जो class 6 में है वो इस स्टोरी को सुने, आपका लेसन भी हो जाएगा, साथ में English भी इम्प्रूव होगी। तो चलिए इसको रीड करना शुरू करते हैं और मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड और लाइन टू लाइन का एग्जैक्ट हिंदी मीनिंग। तो चलिए शुरू करते हैं, काफ़ी अच्छी स्टोरी है। तो story goes like this, Patrick never did homework. Patrick ने कभी नहीं किया अपना होमवर्क। तो नेवर का मतलब कभी नहीं, डिड सेकंड फॉर्म, तो पैट्रिक नेवर डिड, पैट्रिक ने कभी नहीं किया होमवर्क, अपना जो भी होमवर्क था। टू बोरिंग, अब ये डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, इसका मतलब किसी के कहे हुए एग्जैक्ट वर्ड। ही सेड, उसने, वो कहता, क्योंकि हम पास्ट की बात कर रहे हैं, ही सेड वो कहता, टू बोरिंग मतलब ये तो बहुत बोरिंग है होमवर्क वगैरह करना। ही प्लेड, वो खेलता, hockey and basketball and Nintendo instead. अब इंस्टेड का मतलब होता है की प्लेस पर, उसकी बजाय। तो इंस्टेड ऑफ डूइंग होमवर्क वो क्या करता, ही प्लेड, वो खेलता, हॉकी खेलता, बास्केटबॉल खेलता या फिर निंटेंडो खेलता। निंटेंडो क्या होता है, एक गेम होती है, आ, आप सर्च करके देख सकते हैं, Nintendo is a video game, तो उसको बोलते हैं। तो इंस्टेड मतलब उसकी जगह पर, किसकी जगह पर, होमवर्क की जगह पर। तो पैट्रिक ने कभी भी अपना होमवर्क नहीं किया, वो हमेशा कहता टू बोरिंग मतलब बहुत बोरिंग है। वो हॉकी खेलता, बास्केटबॉल खेलता, निंटेंडो खेलता होमवर्क की जगह पर, यानी कि instead. His teacher told him, उसकी टीचर उससे कहती, पैट्रिक, अब ये एग्जैक्ट वर्ड है, उसकी टीचर उससे बोलती पैट्रिक डू योर होमवर्क, अपना होमवर्क करो, और नहीं तो you won't learn a thing, तुम कुछ नहीं सीखोगे। अब ये जो वॉन्ट है, this is will not, will not को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वॉन्ट बनता है। तो डू योर होमवर्क, अपना होमवर्क करो, और नहीं तो क्या होगा, you will not learn a thing, तुम कुछ नहीं सीखोगे। एंड इट्स ट्रू, और ये सच है, समटाइम्स कभी कभी, ही डिड फील लाइक, उसको भी महसूस होता, he did feel like an ignoramus, उसको भी फील होता जैसे वो इग्नोरमस है, मतलब उसको अज्ञानी की तरह फील होता। अज्ञानी, अज्ञानी कौन होता है, जिसको नॉलेज नहीं होती है। तो इग्नोरमस, इग्नोरमस इज जिसको नॉलेज नहीं होती है, इग्नोरेंट भी बोलते हैं हम, तो उसी को बोलते हैं। तो कह रहे हैं एंड इट्स ट्रू, और ये सच है, समटाइम्स कभी कभी, ही डिड फील, उसको ऐसा फील होता था, लाइक एन इग्नोरमस, जैसे कि वो अज्ञानी है। बट लेकिन, व्हाट कुड ही डू, वो क्या कर सकता था। यहाँ पे एबिलिटी की बात हो रही है, सकता था, कुड का यूज।
ही हेटेड होमवर्क, उसको होमवर्क से नफरत थी। देन फिर वन डे एक दिन, he found his cat playing, उसने अपनी कैट को खेलते हुए पाया, विद अ लिटिल डॉल, एक छोटी सी गुड़िया के साथ, एंड और ही ग्रैब्ड इट अवे, तो उसने उसको क्या किया, छीन लिया उससे, उससे ग्रैब कर लिया और उसको ले गया मतलब वहाँ से। और अब यहाँ पे आप देखिएगा, अ, मैंने, अ, आपको एक लेसन कराया था, बहुत बार बताया भी है, सी, फाइंड, कैच और हियर का लेसन। तो फाइंड, फाइंड जो है उसकी सेकंड फॉर्म फाउंड, तो ये चैप्टर था फाउंड सम वन और आई एन जी फॉर्म। यहाँ पे ये एग्जाम्पल आ रहा है। तो आप में से जो भी स्टेप बाय स्टेप English सीखना चाहते हैं तो वो मेरे कोर्स को ज्वाइन कर लें। आ, डिटेल आपके सामने डिस्प्ले हो रही है। तो वन ईयर का कोर्स है, 500 प्लस वीडियोज़ हैं और प्राइस है 599। यहाँ पे मैंने पूरा का पूरा English को सिखाया है, बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक। आपको अगर सिर्फ रीडिंग करना आता हो हल्का फुल्का तो आप इजीली सीख सकते हैं मेरे कोर्स से। उसको सीखने के बाद आप इन स्टोरीज़ को रीड करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप बिना सीखे इन स्टोरीज़ को रीड करेंगे तो आपको उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा। ये, अ, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैंने जज किया है, नोटिस किया है कि बिना English आए आप जितना मर्जी पढ़ लो, आप अच्छे से उसको नहीं समझ पाएंगे। तो English सीखें, फिर ये, अ, स्टोरीज़ पढ़ें तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो लिंक दे रखा है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का, या फिर प्ले स्टोर से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का नाम है बिकम English Champion और वहाँ पर, अ, डाउट का एक फैसिलिटी भी है, चैट ऑप्शन है ऐप के अंदर। सो जो भी कोर्स में ज्वाइन होते हैं, अगर उनको कहीं भी कोई डाउट आता है तो वो बोल के मैसेज कर सकते हैं या फिर लिख के मैसेज कर सकते हैं। सो वहाँ पे आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। तो एक दिन उसने अपनी, अ, बिल्ली को, अ, खेलते हुए देखा, किसके, एक डॉल के साथ। And he grabbed it away, और उसने उसको ग्रैब कर लिया, यानी कि उसको उठा लिया। टू हिज सरप्राइज, मतलब आश्चर्य में, आश्चर्य हुआ वहाँ पर। तो आश्चर्य क्या था, it was not a doll, कि वो डॉल नहीं थी, एट ऑल बिल्कुल भी, एट ऑल मतलब बिल्कुल, it was not a doll at all, वो बिल्कुल भी गुड़िया नहीं थी। बट लेकिन अ मैन, एक आदमी था, ऑफ द टाइनिएस्ट साइज, सबसे छोटे आकार का। टाइनी मतलब होता है छोटा, वेरी स्मॉल, और टाइनिएस्ट हो गया सबसे छोटा। तो बोला कि टू हिज सरप्राइज, उसको आश्चर्य हुआ कि वो एक डोल नहीं थी बिल्कुल भी, वो तो एक आदमी था सबसे छोटे साइज का। तो ये वर्ड याद कर लीजिएगा, टाइनिएस्ट, टाइनी, और टाइनिएस्ट मतलब सब, सब में से कंपैरिजन हो रहा है। और ये वर्ड बहुत अच्छा है, एग्नॉर्मस, और इंस्टेड मतलब उसकी जगह पर। आई थिंक और इतने मुश्किल वर्ड यहाँ पे अभी नहीं आए। एक ग्रैब होता है, जैसे मैं आपको अभी एक अपॉर्चुनिटी दे रहा हूँ कि आप मेरे कोर्स को ज्वाइन कर लें, this is an opportunity for you. अब मैं आपको बोलता हूँ कि grab this opportunity at the earliest, मतलब जितना जल्दी हो सके आप इस अपॉर्चुनिटी को अपना लो, ग्रैब कर लो। तो ये वर्ड हो गए। और एक ये बार बार यूज़ होता है टू समवन्स सरप्राइज, इसका मतलब होता है uh, आश्चर्य होना। तो अब आगे पढ़ते हैं। He had a little wool shirt, तो उसके पास उसने क्या पहनी हुई थी, एक वूल की शर्ट पहनी हुई थी, जो भी ऊन की शर्ट होती है छोटी सी उसने डाल रखी थी। विद साथ में ओल्ड फैशनड, पुराने किसी फैशन का ब्रिचेज। अब ब्रिचेज क्या होती है, आपने देखा होगा जो जो हमारी नीज़ होती है उससे थोड़ा सा नीचे तक कुछ पैंट्स आती हैं, तो उनको ब्रिचेज बोलते हैं, तो उसने वो डाल रखी थी। एंड और a high high tall hat, एक काफ़ी हाई लंबी मतलब बड़ी हैट डाल रखी थी उसने, मच लाइक अ विचेज, एक जादूगरनी की तरह। अब ये जादूगरनी की जो कैप है उसकी तुलना हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ किया है, क्योंकि हम हैट की तुलना, जो कैप है, टोपी जो है, हैट की तुलना हैट से ही करेंगे। हम ये नहीं कह सकते कि जो हाई टॉल हैट थी वो विच की तरह थी, जादूगरनी की तरह थी, ऐसा नहीं है। हमें हैट का कंपैरिजन हैट से करना है, इसीलिए यहाँ पे विच की बात नहीं हुई, बात हुई है यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस लगाकर कि विच की जो हैट थी उससे उसकी तरह थी काफ़ी ज़्यादा। तो विच मतलब होता है जादूगरनी, और विचेस यूज़ करा है उसकी टोपी के लिए, तो विच मतलब जादूगरनी, और विजर्ड होता है जादूगर। और ब्रिचेस, ब्रिचेस मतलब आप देखिएगा जो फेंसिंग खेलते हैं, फेंसिंग इज़ अ स्पोर्ट, एक गेम है, स्पोर्ट्स है, तो उसमें पूरी ड्रेस डालते हैं, नीचे ब्रिचेस डालते हैं, ऊपर फिर जैकेट, फिर मास्क, फिर स्वॉर्ड से फाइटिंग करते हैं, तो वो नीचे जो डालते हैं उसको ब्रिचेस बोलते हैं। तो आप सर्च कर सकते हैं गूगल पर फेंसिंग। तो आगे इसको पढ़ते हैं। ही येल्ड, वो चिल्लाया। कौन चिल्लाया? वो जो जो टाइनीएस्ट साइज का मैन था, वो छोटा सा। ही येल्ड, येल का मतलब होता है चीखना या चिल्लाना, तो वो चीखा, वो चिल्लाया, सेव मी, मुझे बचा लो, डोंट गिव मी बैक, मुझे वापस मत देना, टू दैट कैट, उस बिल्ली को। I will grant you a wish, मैं तुम्हें एक इच्छा दूंगा, विश दूंगा। आई प्रॉमिस यू दैट, ये मैं तुमसे वादा करता हूँ। तो ये सारे के सारे एग्जैक्ट वर्ड्स थे किसके? ही के। ही कौन? वो जो छोटा सा मैन था, बौना जो आदमी, जो छोटा सा आ, जो भी था मैन। तो ही येल्ड, वो चीखा कि मुझे बचा लो, मुझे उस बिल्ली को वापस मत देना, मैं तुम्हें एक विश दूंगा, तो मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ ये।
फिर क्या हुआ? Patrick could not believe, Patrick विश्वास नहीं कर सका, how lucky, how lucky he was, कि वो कितना किस्मत वाला था। हेयर वॉज द आंसर, यहाँ था उसका answer to all of his problems, उसकी सभी समस्याओं का। कह रहे ये था उसकी सभी समस्याओं का हल। सो, इसीलिए ही सेड, उसने कहा, अब ही कौन, यहाँ पे पैट्रिक की बात हो रही है। पैट्रिक ने कहा only if you do all my homework, सिर्फ अगर मतलब सिर्फ और सिर्फ जब तुम मेरा होमवर्क कर, करोगे till the end of the semester, इस सेमेस्टर के एंड तक, दैट इज़ थर्टी फाइव डेज, ठीक है, कि थर्टी फाइव डेज रह गए हैं तो मेरे सेमेस्टर के एंड तक तुम्हें मेरा काम करना पड़ेगा। तो only if you do all my homework, कह रहे हैं कि एक शर्त पे अगर तुम मेरा होमवर्क करोगे, कब तक, till the end of the semester, semester के एंड तक, दैट इज़ थर्टी फाइव डेज, यानी कि पैंतीस दिन तक। If you do a good enough job, अगर तुम अच्छी जॉब करते हो, यानी कि अच्छा मेरा काम करते हो, I could even get A's, यानी कि मुझे एज मिल सकते हैं, ए ग्रेड्स मिल सकते हैं हर एक सब्जेक्ट में। अब ये भी डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, यानी कि ये एग्जैक्ट वर्ड कहे हुए हैं पैट्रिक के। तो यहाँ पे कुड का यूज़ पास्ट की बात नहीं है, यहाँ पे हम फ्यूचर पॉसिबिलिटी बता रहे हैं। I could even get A's, मुझे एज मिल सकते हैं, एज भी मिल सकते हैं, भी आ रहा है इवन के लिए। तो कुड मैंने बताया था कुड के लेसन में, वीडियो नंबर ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू है, आप चेक कर सकते हैं। तो कुड के फोर यूजेस थे, फोर्थ में बताया था फ्यूचर पॉसिबिलिटी या फिर प्रेजेंट पॉसिबिलिटी में वी यूज कुड, मे और माइट। देख लीजिएगा वीडियो। तो आगे पढ़ते हैं। The little man's face wrinkled, अब वो जो लिटिल मैन का चेहरा था वो रिंकल्ड हो गया। रिंकल क्या होता है, झुर्रियाँ सी पड़ जाती हैं, मुरझा जाता है एक तरह से। तो उसका फेस जो था वो रिंकल्ड हो गया, लाइक की तरह, किसकी तरह हो गया, अ डिश, अ डिश क्लोथ, जो बर्तन वाला कपड़ा होता है, बर्तन साफ करने वाला, डिश मतलब होते हैं बर्तन और क्लोथ मतलब कपड़ा, डिश क्लोथ की तरह हो गया। और thrown in the hamper, hamper क्या होता है, एक तरह का बास्केट होता है जिसमें, जिसके ऊपर ढक्कन सा लगा होता है, जिसमें हम आ, कोई कचरा सा डाल देते हैं, तो उसको बोलते हैं। तो उसका फेस कैसा हो गया, उस आ, कपड़ा, उस बर्तन साफ करने वाले कपड़े की तरह, जिस थ्रोन इन द हैम्पर, जिसको हैम्पर में फेंक दिया जाता है। तो आप जो उस कपड़े को ऐसे करके और फेंक देते हैं तो कैसे उस पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, रिंकल पड़ जाते हैं। तो ये बात सुन के कि तुम्हें पैंतीस दिन मेरा काम करना पड़ेगा, तो उस छोटे से आदमी का चेहरा रिंकल्ड हो गया। तो इसमें आप ये वर्ड याद कर लें, रिंकल। जैसे बूढ़े जो लोग होते हैं उनके चेहरों पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, लटक सा जाता है, दैट इज़ रिंकल। और हैम्पर बास्केट होता है जिस पे लेड लगा होता है, ढक्कन सा लगा होता है, जिसमें आप कोई भी कचरा वगैरह डाल देते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे कोई इतना मुश्किल वर्ड और बाकी नहीं थे। आगे पढ़ते हैं।
He kicked his legs, उसने अपनी लातें मारी, उसने ज़मीन पे मारी होंगी लातें गुस्से में। एंड और डबल्ड हिज फिस्ट्स, और अपनी जो मुट्ठी थी उसको कस के बंद कर लिया, दोनों मुट्ठियों को जोर के बंद कर लिया। जैसे जब गुस्सा आता है तो हम अपनी फिस्ट को यानी कि मुट्ठियों को कस के बंद कर लेते हैं। So he kicked his legs, उसने अपनी लातों को मारा, ज़मीन पे मारा होगा। एंड डबल्ड हिज फिस्ट, और अपनी जो फिस्ट थी, मुट्ठी थी, उसको डबल कर लिया यानी कि बंद कर लिया जोर के। एंड और ही grimaced, and he grimaced, grimace का मतलब होता है फेस बनाना, अलग अलग तरह का चेहरा बनाना। तो उसने ग्रिमेस्ड किया एंड स्काउल्ड, और स्काउल्ड किया। स्काउल्ड का क्या क्या मतलब होता है? आ, बहुत शौ मतलब गुस्सा हो जाना। जब आपको बहुत गुस्सा आ जाता है तो आप अपनी आईब्रोज को अप डाउन करते हैं गुस्से में, और चेहरा बस लाल पीला होता है, उसको बोलते हैं स्काउल्ड। तो क्या हुआ, उसने लात मारी ज़मीन पे और अपनी मुट्ठी को कस के बंद कर लिया और अलग अलग चेहरे बनाए और क्रोधित हो गया। एंड पर्ज्ड हिज लिप्स, और अपने जो लिप्स थे होठों को दबा लिया। अब उसके बाद क्या कहा, ओ एम आई क्रश्ड, अब ये इन्वर्जन है तो मतलब मैं तो गया, क्रश हो गया। जैसे आप बोटल्स को क्रश करके फेंक देते हैं उसी तरह से कह रहा है मैं तो क्रश हो गया, बट लेकिन आई विल डू इट, मैं ये करूँगा, क्योंकि उसने उससे प्रॉमिस किया था, तो उसने बोला मैं इसको करूँगा। एंड और ट्रू टू हिज वर्ड्स, यानी कि अपने वादे की वजह से, दैट लिटल एल्फ, उस छोटे से एल्फ ने, एल्फ बिगेन टू डू, उस वो करने लगा। तो यहाँ पे एल्फ किसको बोलते हैं? एल्फ इज़ जो ड्वार्फ होता है, बौना, छोटा आदमी, उसी के लिए यूज़ किया गया यहाँ पे। तो उस टाइनिएस्ट मैन के लिए यूज़ किया है एल्फ। तो क्या हुआ, and true to his word, क्योंकि उसने उससे वादा किया था, तो दैट लिटल एल्फ, उस छोटे आदमी ने, बिगेन वो लगा, वो छोटा आदमी लगा, टू डू करने, Patrick's Homework, पैट्रिक का homework. Except there was one glitch, लेकिन एक समस्या थी। ग्लिच का क्या मतलब होता है? कोई भी मशीनरी है, कोई मशीन है, कुछ भी है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए और उस प्रॉब्लम की वजह से आगे कोई भी फंक्शन ना हो तो उसको हम ग्लिच बोलते हैं, राइट। तो इसको याद कर लीजिएगा, ग्लिच मतलब प्रॉब्लम, और किस तरह की प्रॉब्लम, ऐसी प्रॉब्लम अगर वो आ जाए तो उसके आगे का प्रोसेस नहीं हो सकता है, उसको बोलते हैं ग्लिच। अब यहाँ पे लिख रहे हैं except there was one glitch, अब उसने काम करना तो शुरू कर दिया, लेकिन except there was one glitch मतलब एक ग्लिच था वहाँ पे, प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी? The elf did not always know, elf को हमेशा पता नहीं होता था व्हाट टू डू, कि क्या करना है, एंड ही नीडेड हेल्प, और उसको हेल्प की ज़रूरत होती थी।
तो एल्फ को कुछ पता ही नहीं होता था, तो हमेशा मदद उसको पता नहीं होता था कि क्या करना है और हर बार उसको हेल्प चाहिए होती थी। अब डबल इन्वर्टेड कॉमा में हेल्प मी, हेल्प मी, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। ही वुड से, वो कहता। अब ये जो है ये वुड है, ही वुड से, क्योंकि हम पास्ट एक्शन की बात करें। ही वुड से, वो कहता मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। एंड और Patrick would have to help, और पैट्रिक को उसकी मदद करनी पड़ती। अब यहाँ पे मजबूरी की बात आ रही है तो would have to help in whatever way, किसी भी तरह से। तो पैट्रिक को उसकी मदद करनी पड़ती किसी भी तरह से। अब आगे क्या लिखा है, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता, दिस वर्ड, इस वर्ड का मतलब, मुझे ये वर्ड नहीं पता। द एल्फ स्क्वीक्ड, स्क्वीक्ड, तो ये जो एल्फ था वो इस तरह से स्क्वीक्ड करता। अब स्क्वीक क्या होता है, आपने वो देखा होगा जो छोटे छोटे खिलौने होते हैं उसमें एक शॉर्ट सी आवाज़ आती है, छोटी सी आवाज़, लेकिन पिच बहुत हाई होती है, जिसको आप मुंह में डाल के भी बजाते हैं, और या फिर कुछ ऐसे होते हैं स्पंज टाइप के, आप उसको जब प्रेस करते हैं तो आवाज़ आती है पू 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 पू, इस तरह से। आ, मैं आपको दिखा देता हूँ, उनको प्रेस करते हैं तो साउंड आती है, एक सीटी सी बजती है, उसको बोलते हैं। दी एल्फ स्क्वीक्ड, वो भी मतलब बोलता थोड़ा सा गुस्से से, छोटी शॉर्ट आवाज़ में चीखता, एक तरह से चू चू करता। वाइल रीडिंग, रीडिंग करते हुए Patrick's Homework, पैट्रिक का होमवर्क। तो एल्फ चू चू करता रीडिंग करते हुए पैट्रिक का होमवर्क, और क्या बोलता, I don't know this word, मुझे ये वर्ड नहीं पता। और क्या बोलता, गेट मी अ डिक्शनरी, मेरे लिए डिक्शनरी लेके आओ। नो, नहीं, व्हाट्स इवन बेटर, और इससे भी बेहतर है लुक अप द वर्ड, उस वर्ड का मीनिंग देखो। लुक अप का मतलब ऊपर देखना नहीं होता है, look up is a phrasal verb, इसका मतलब होता है ढूंढना। इसको आप यूज़ करना शुरू कर दें, look up the word in the dictionary, look up the word और इंफॉर्मेशन इन द बुक। कोई भी इंफॉर्मेशन हो, वर्ड हो, जब हम उसको ढूंढते हैं तो हम उसके लिए लुकअप का यूज़ करते हैं। तो एल्फ स्क्वीक्ड करता आ, कि इससे भी बेहतर है लुक अप द वर्ड, उस वर्ड को ढूंढो, एंड और साउंड इट, और बोलो sound it out by each letter, मतलब एक एक वर्ड को पढ़ के मुझे बताओ। तो ये उसको बोलता। तो पहले बोलता कि मुझे इसका मतलब नहीं पता, ये लाइन आ गई, मुझे इसका मतलब नहीं पता। फिर बोलता गेट मी ए डिक्शनरी, मेरे लिए एक डिक्शनरी लाओ। फिर बोलता नहीं नहीं, व्हाट्स इवन बेटर, इससे भी बढ़िया है कि look up the word, word को ढूंढो एंड साउंड इट आउट, और बोलो बाय ईच लेटर, हर एक वर्ड लेटर को पढ़ पढ़ के मुझे बताओ। तो वो पैट्रिक को बोलता एल्फ। अब क्या हुआ, When it came to maths, जब मैथ्स की बारी आई, Patrick was out of luck. Patrick को कुछ नहीं आता था। यहाँ पे आउट ऑफ लक मतलब उसकी किस्मत ही ख़राब थी, उसको कुछ नहीं आता था। तो आगे क्या हुआ फिर, what are times tables, times tables क्या होते हैं? तो वो बोलता द एल्फ श्रिक्ड, तो एल्फ जो था वो गुस्से से बोलता, we elves never need that, हम एल्फ्स को कभी भी इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है। अब ये जो एल्व्स है, एल्फ एक, एक हुआ और एल्फ्स उसका प्लूरल हुआ, तो मतलब बौने आदमी जो भी, तो कह रहे हैं हम जैसे एल्फ्स को इन, इन चीज़ों की कभी जरूरत, जरूरत नहीं होती है। एंड और एडिशन ना एडिशन की, and subtraction and division and fractions, कह रहे हैं इन सब की हमें जरूरत ही नहीं होती है। हेयर यहाँ, सिट डाउन बिसाइड मी, यहाँ मेरे बगल में बैठो। You simply must guide me, तुम्हें बस सिंपली मुझे गाइड करना होगा। एल्फ्स नो नथिंग, एल्फ्स को uh, कुछ नहीं पता था of human history, human history के बारे में। टू देम उनके लिए, इट्स अ मिस्ट्री, वो एक ये हिस्ट्री एक रहस्य है। तो एल्फ्स जो होते हैं उनको कुछ नहीं पता, उसको कुछ नहीं पता था ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में। टू देम उनके लिए, इट्स अ मिस्ट्री, ये मिस्ट्री की तरह है, रहस्य की तरह है। सो, इसीलिए the elf, the little elf already a shouter, कि वो पहले से ही चीखता था। तो ऑलरेडी अ शाउटर मतलब हो गया कि वो पहले से ही चीखता रहता था कि ये मुझे नहीं आता, वो नहीं आता। So the elf, the little elf just got louder, अब वो और भी ज़्यादा मतलब चीखने लगा, शाउट करने लगा, और भी ज़्यादा लाउडर हो गया। So the little elf just got louder, और क्या बोलता, go to the library, library में जाओ, आई नीड बुक्स, मुझे किताबें चाहिए, मोर एंड मोर बुक्स, बहुत ज़्यादा books, and you can help me, तो मेरी मदद कर सकते हो, रीड देम टू, इनको रीड करने में भी। अब ये हेल्प पॉजिटिव वर्ब है, हेल्प समवन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो आगे as a matter of fact, वास्तव में मतलब दरअसल या वास्तव में, ये लेसन भी मैंने आपको करा रखा है कोर्स के अंदर, चेक कर लीजिएगा वीडियो, टू सेवेंटी के आसपास होगी। और मेरी जो वीडियोज़ है टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड तक एक भी वीडियो यूट्यूब पर नहीं है, वो एडवांस लेवल की वीडियोज़ हैं। और काफ़ी सारी टू हंड्रेड से पहले की भी कम से कम चालीस पचास वीडियोज़ यूट्यूब पे नहीं है। तो सारी वीडियोज़ कोर्स में है, तो ज्वाइन करके इनको देखिए। As a matter of fact, वास्तव में या फिर दरअसल, every day in every way, कह रहे रोज किसी न किसी तरह से, that little elf was a nag, वो एक तरह से परेशानी था। नैग मतलब होता है परेशानी, दिमाग खाने वाला। जैसे आप बोलते हैं मेरा दिमाग मत खाओ या मुझे परेशान मत करो, तो आप बोलते हैं डोंट नैग मी। तो उसी तरह से कह रहे वास्तव में as a matter of fact every day rose in every way हर तरह से। दैट लिटिल एल्फ वो छोटा सा एल्फ वॉज अ नैग वो परेशानी था, सरदर्द था, क्योंकि वो बोलता रहता था कि मुझे नहीं आता, तुम मुझे बताओ, मुझे मैथ्स नहीं पता, मुझे हिस्ट्री नहीं आती, हम जैसे एल्फ्स को हिस्ट्री का नहीं पता। तो इस तरह से वो आ, परेशानी करता था एक तरह से। आगे क्या हुआ, Patrick was working harder, Patrick कड़ी मेहनत कर रहा था और हार्डर यानी कि पहले से ज़्यादा, देन एवर मतलब पहले से ज़्यादा, और हार्ड क्यों नहीं यूज़ किया बिकॉज कंपैरिजन हो रहा है पिछली मेहनत से और अब की मेहनत, इसलिए वर्क हार्ड की जगह वर्क हार्डर। सो इतनी मेहनत कर रहा था कि पहले जितनी कभी नहीं की थी। And was it a drag, उसके लिए एक तरह का रगड़ा था कि उसका रगड़ा लग रहा था, उसकी पूरी मेहनत हो रही थी। He was staying up nights, वो रात भर जाग रहा था। हैड नेवर फेल्ट सो वियरी, इतना उबाऊ उसने कभी भी महसूस नहीं किया था। अब वियरी क्या होता है, उबा हुआ, यानी कि जो बोर हो चुका है। सो वियरी इज जो बोर हो चुका है। और एल्फ मैंने आपको बता दिया, नैग मतलब परेशान, और इसके अलावा श्रीक्ड मतलब होता है कि गुस्से से, मतलब चिल्लाना, चिल्लाते हुए कोई चीज़ जब कोई किसी को देता है तो उसको श्रीक्ड बोल देते हैं, तो इसका मतलब गुस्से चिल्ला कर बोलना, और कोई चीज़ साथ में पकड़ा भी रहा है तो यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बिसाइड मतलब बगल में, और as a matter of fact वास्तव में या फिर दरअसल, और स्टे अप नाइट्स मतलब रात भर जागना। तो आगे पढ़ते हैं, पहले एक ये वर्ड आगे आ रहा पफ्ड, पफ का मतलब होता है फुला हुआ और ब्लियरी होता है धुंधला। तो इसको पढ़ते हैं फिर देखते हैं। तो he was staying up nights, वो रात भर जाग रहा था। हैड नेवर फेल्ट, कभी भी महसूस नहीं किया था, सो वेरी इतना उबाऊपन, बोरिंगपन। वॉज गोइंग टू स्कूल, और स्कूल जा रहा था वो विद हिज आईज पफ्ड, अपनी फूली हुई आंखों को लेके, क्योंकि जब कोई सोता नहीं रात भर उसकी आंखें फूल जाती हैं, पफ हो जाती हैं, तो उसकी पफ्ड आईज़ के साथ स्कूल जा रहा था। एंड आईज़ कैसी थी और ब्लियरी थी, यानी कि धुंधली थी। तो जब नींद नहीं आती है तो आंखें फूल जाती हैं, थोड़ा धुंधला दिखता है, तो वो ऐसे ही जाता रहता। फाइनली अब आखिरकार क्या हुआ, आखिरकार the last day of school arrived, school का आखिरी दिन आ गया। एंड और द एल्फ वॉज फ्री, अब एल्फ फ्री था टू गो जाने के लिए, मतलब आज़ाद हो चुका था। एज क्योंकि फॉर होमवर्क, होमवर्क के लिए देर वॉज नो मोर, यानी कि और कुछ था ही नहीं, होमवर्क उसका ऑल वो कंप्लीट हो चुका था। सो, इसीलिए ही क्वाइटली, वो चुपचाप से, एंड स्लाइली और छुप छुप के, slipped out the back door, वो पीछे के दरवाजे से खिसक गया। सो क्वाइटली मतलब शांति से, शांति से, और स्लाइली इज़ छुप छुप के। तो वो वहाँ से स्लिप आउट हो गया, मतलब निकल गया पीछे के दरवाजे से। Patrick got his A's, Patrick को ए ग्रेड्स मिले। हिज क्लासमेट्स वर अमेज्ड, उसके सारे क्लासमेट्स अमेज्ड हो गए, आश्चर्यचकित हो गए, हैरान हो गए। हिज टीचर्स स्माइल्ड, उसके टीचर्स मुस्कुराए। And were full of praise, और उन्होंने बहुत तारीफ़ की, वो प्रेज से भरे हुए थे। प्रेज मतलब होता है तारीफ़, और फुल ऑफ प्रेज मतलब बहुत तारीफ़ कर रहे थे उसकी। एंड हिज पेरेंट्स, और इनके पेरेंट्स का क्या, दे वॉन्डर्ड, वो हैरानी से उन्होंने वो सोच रहे थे, व्हाट हैड हैपेंड, कि क्या हुआ था टू पैट्रिक, पैट्रिक को। हैपन के साथ टू लगता है, तो what had happen to Patrick, Patrick को क्या हुआ था, उनको भी हैरानी हुई कि एक ग्रेड कैसे आ गए। He was now the model kid, अब वो एक मॉडल किड था। क्लीन्ड हिज रूम, अपने रूम को साफ करता। डिड हिज चोर्स, अपने कामकाज खुद करता। डिड मतलब करना, चोर्स मतलब होते हैं कामकाज, जैसे हाउस होल्ड चोर्स घर के कामकाज, तो चोर्स इज कामकाज। तो अपने रूम को साफ करता, डिड हिज चोर्स अपने कामकाज करता, वो चीयरफुल हंसमुख रहता, चीयरफुल होता है हंसमुख। नेवर रूड, किसी से भी मतलब रूड नहीं होता। रूड यानी कि थोड़ा गुस्से से जब बोलते हैं तो उसको बोलते हैं रूड है वो, बहुत ही कर्कश नहीं होता था। लाइक ही हैड डेवलप्ड, जैसे लाइक मतलब जैसे ही हैड डेवलप्ड, उसने विकसित कर लिया था, डेवलप कर लिया था अ होल न्यू एटीट्यूड, एक पूरी तरह का न्यू दृष्टिकोण यानी कि एटीट्यूड। उसका जो एटीट्यूड था पूरा बदल गया था, इसलिए ऐसा कह रहे हैं कि ही हैड डेवलप्ड, उसने विकसित कर लिया था एक पूरा का पूरा अलग न्यू एटीट्यूड, नज़रिया। तो एटीट्यूड मतलब नज़रिया या फिर दृष्टिकोण, चीयरफुल मतलब हंसमुख, रूड मतलब होता है बड़ा ही निर्दयी, और चोर्स मतलब कामकाज। इसके अलावा वंडर मतलब हैरानी के साथ सोचना, प्रेज मतलब तारीफ, क्लासमेट आप जानते ही हैं, अमेज मतलब अमेज्ड मतलब हैरान हो जाना, और स्लिप आउट खिसक जाना, निकल जाना, अराइव मतलब आगमन होना, आना, हैपन मतलब घटित होना। तो आगे पढ़ते हैं दो तीन लाइन। अब यहाँ तक तो हो गया ख़त्म। अब ये जो राइटर है इस स्टोरी का जो भी है, तो वो आगे कह रहे हैं, यू सी, तुमने देखा, इन दी एंड, मतलब तुम देख सकते हो, तुम देख रहे हो इन दी एंड आखिरी में, पैट्रिक स्टिल थॉट, पैट्रिक को अभी भी लगा, he had made that tiny man do all his homework. तो पैट्रिक को अभी भी लगा कि उसने उस टाइनी मैन से अपना होमवर्क करवाया था। तो पैट्रिक को अभी भी लग रहा था कि उसने अपना होमवर्क किससे कराया था, उस टाइनी मैन से। यहाँ पे आ, कौन सी वर्ब यूज़ हुई है, get, make causative verb, make फिर पर्सन फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। किसी से कोई जब कोई काम करवाता है तो हम मेक पॉजिटिव वर्ब का काम यूज़ करते हैं। ही ने इस टाइनी से काम करवाया, इसलिए he had made that tiny man do first form all his homework. तो उसको लग रहा था सारा होमवर्क करवाया, बट लेकिन I will share a secret, मैं आपके साथ सीक्रेट एक रहस्य शेयर करूँगा, या जो भी लेडी है या फिर जो भी है इसका राइटर, करूँगी या करूँगा, just between you and me, मतलब ये तुम्हारे और मेरे बीच में ही है। It was not the elf, ये एल्फ नहीं था। Patrick had done it himself, Patrick ने खुद ही किया था वो सारा काम। तो ये सिक्स क्लास की स्टोरी थी पहले चैप्टर की। तो मैंने पूरा लेसन आपको पढ़ के दिखा दिया है, तो आई होप कि आपको पूरा लेसन समझ में आया होगा। तो इन शॉर्ट स्टोरी ये थी कि पैट्रिक, उसको नफ़रत थी काम करने से और हमेशा खेलता रहता बास्केटबॉल, हॉकी या निंटेंडो। फिर उसके टीचर बोलते कि तुम्हें होमवर्क करना चाहिए, नहीं तो तुम कुछ नहीं सीखोगे। और उसको भी कई बार लगता था कि मैं इग्नॉर्मस हूँ, अज्ञानी हूँ, लेकिन कुछ नहीं कर सकता था। उसको होमवर्क से नफरत थी। एक दिन उसने अपनी बिल्ली को देखा कि वो खेल रहा था, खेल रही थी एक डॉल के साथ। उसने डॉल उठा ली और उसको हैरानी हुई कि वो डॉल नहीं थी, वो तो बल्कि एक टाइनीएस्ट साइज़ का मैन था। उसने एक वूल शर्ट डाल रखी थी, ओल्ड फैशन ब्रिचेस डाल रखी थी और एक जादूगरनी की तरह हैट ले रखी थी। तो वो चिल्लाया कि भाई मुझे बचाओ बचाओ, मुझे कैट को वापस मत देना और मैं तुम्हें विश दूंगा और पक्का दूंगा। तो पैट्रिक उसकी जान बचा लेता है और पैट्रिक को बिलीव नहीं होता क्योंकि उसके सामने उसकी प्रॉब्लम्स का आंसर था। तो पैट्रिक ने उसको कहा कि तुम मेरा होमवर्क करोगे, सेमेस्टर के एंड तक थर्टी फाइव डेज़ बचे हैं तो मैं तुम्हें बचा लूँगा और अगर अच्छा काम करोगे तो मुझे ए ग्रेड्स मिल जाएंगे। तो जो मैन था उसका फेस रिंकल्ड हो जाता है, मुरझा जाता है, जैसे जो बर्तन धोने वाला कपड़ा उसको फेंक दिया जाता है हैम्पर में उसकी तरह। तो वो ज़ोर से लात मारता है, अपनी मुट्ठी को कस लेता है और अलग-अलग चेहरे बनाता है और गुस्सा हो जाता है और अपने लिप्स को प्रेस कर लेता है। तो बोलता है मैं तो गया, लेकिन उसने वादा किया था तो उस एल्फ का काम करना वो शुरू कर देता है। लेकिन एक प्रॉब्लम थी कि उसको कुछ भी नहीं आता था और हर काम को करने में उसको हेल्प की ज़रूरत होती थी। तो जब भी वो काम करने लगता तो वो बोलता कि हेल्प मी हेल्प मी, पैट्रिक को फिर उसकी मदद करनी पड़ती किसी भी तरह से। तो एल्फ कई बार गुस्से में बोलता रीडिंग करते हुए कि मुझे इसका मतलब नहीं पता, डिक्शनरी लेके आओ। और यहाँ तक ये बोलता कि डिक्शनरी को छोड़ो, इस वर्ड को देखो और मुझे बोल बोल के बताओ हर एक लेटर को। और जब मैथ की बारी आती तो मैथ तो पैट्रिक की किस्मत में ही नहीं था। तो वो जो एल्फ था बोलता कि ये टाइम टेबल क्या होते हैं और हम एल्फ्स को तो ये सारी चीज़ें पता ही नहीं, हमें तो एडिशन सब्ट्रैक्शन डिवीजन फ्रैक्शन की तो ज़रूरत ही नहीं होती है। और फिर बोलता कि तू मेरे पास बैठ और मुझे बस गाइड करता रहे। एल्फ को कुछ नहीं पता था ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में, क्योंकि एल्फ्स के लिए तो ये मिस्ट्री होती है। और जो लिटिल एल्फ था वो क्योंकि हमेशा चिल्लाता रहता था तो वो और भी ज़्यादा चीखने लगता और बोलता लाइब्रेरी जाओ और बुक्स लेके आओ, मुझे और बुक्स चाहिए और मेरी मदद करो रीड करने में इन सबको। और वास्तव में क्या था, जो लिटिल एल्फ था वो एक तरह की परेशानी था रोज़ का, किसी ना किसी तरह से। और पैट्रिक को और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती और उसको पूरी रात जागना पड़ता, उसको आ, मतलब इतना बोरिंग वीरी कभी महसूस नहीं हुआ। स्कूल जाता अपनी पफ्ड आई और ब्लीरी आई आइज़ के साथ, मतलब फूली हुई आइज़ और धुंधली आइज़ के साथ स्कूल जाता। और फाइनली स्कूल का वो दिन आ गया जब एल्फ फ्री हो गया अपने काम से, क्योंकि उसने थर्टी फाइव डेज़ पूरे किए, होमवर्क पूरा किया और अब कुछ बचा नहीं था तो एल्फ क्वाइटली और चुपके चुपके पीछे से भाग गया। तो पैट्रिक जो था उसको एक ग्रेड्स मिले, उसके क्लासमेट्स बहुत अमेज्ड हुए, हैरान हुए, टीचर ने स्माइल की, उसकी तारीफ़ की। उसके पेरेंट्स जो थे वो हैरान हो गए थे कि पैट्रिक को क्या हुआ था, क्योंकि अब वो एक मॉडल किड बन गया था। उसने अपने रूम, वो अपने रूम को साफ़ करता, घर के कामकाज करता, हंसमुख रहता, रूड नहीं रहता किसी के साथ, और ऐसा था जैसे उसने पूरा नया एटीट्यूड डेवलप कर लिया था। और फिर लास्ट में ये बोल दिया गया कि आप देख सकते हो कि पैट्रिक को अभी भी लगता था कि उसने उस छोटे से आदमी से सारा होमवर्क करवाया, लेकिन सीक्रेट हम शेयर करते हैं कि आप और मेरे बीच में रहना चाहिए कि ये एल्फ नहीं था जिसने ये किया, वो पैट्रिक ही था जिसने अपना होमवर्क खुद किया। तो ये थी पूरी स्टोरी। देखिए मैंने आपको लास्ट में पूरी समरी भी बोल के दिखा दी है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आप सभी को मैं रिकमेंड करता हूँ मेरे कोर्स को ज्वाइन डेफिनेटली करो। उसी कोर्स की बदौलत मैं ये सारी चीज़ें पढ़ पा रहा हूँ, आप भी पढ़ पाएंगे अगर आप कोर्स ज्वाइन करके सीखेंगे। बिलीव मी, ये आपकी लाइफ की सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी और आपको लाइफ लॉन्ग रिटर्न देगी, राइट। सो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन टाइम पे मिलती रहे, और ऐप को डाउनलोड कर ले। ऐप का नाम है बिकम English Champion. सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।